हेलो दोस्ता आप सभी का मेरे फूड रेसेपी चैनल पर स्वागत है और आज मैं पर्फेक्ट तरीके से दानेदार हलुए की रेसेपी आप सभी के साथ शेयर करूंगी तो आप भी वीडियो में बताए गए तरीके से हलुआ बनाएंगे तो आपका भी हलुआ बिल्कुल ही पर्फेक्ट और दानेदार बनके तयार होगा ये देखिए हलुए का एक एक दाना बिल्कुल ही अलग-अलग दिख रहा है हम इसे घर के इंग्रीडियन्ट से बनाएंगे और ये बिल्कुल ही पर्फेक्ट तरीके से बनकर तयार होगा तो आप भी इसी तरह अपने घर में हलुआ बनाएं तो ज़्यादा टाइम ने आ लेते हुए चलिए जल्दी से इसकी रेसेपी देख लेते हैं पर्फेक्ट तानेदार सूजी का हलुआ बनाने के लिए हमें चाहिए हाफ कप सूजी आफ कप चीनी आ फा कजी दो कुटीष हूई mirac कटे हूए ड्राइफ रूट और पानी तो चलिए अब हलूआ बनाते हैं पानने के लिए सबसे पहले हमें पैन लेंगे गैस अन करेंगे और पैन को गरम होने देंगे पैन हमारा गरम हो गया है हम इसमें सूजी एड़ करेंगे हमें सूजी को ड्राइ ही रोष्ट करना है इसे मिलाते हुए भूल लेंगे आप भी इसे तरह मिलाते हुए हाई टू मेडियम फ्लैम पे इसे भूल लेंगे यह देखे सूजी हमारा भूल गया है हम इसे निकाल लेंगे हमें इसे इतना ही भूलना है सूजी हमारा भूल गया है हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे सूजी में एड़ करने के लिए हम चासनी बना लेंगे चासनी बनाने के लिए हमें चाहिए एक सॉस पैन या चीनी एड़ करेंगे हाफ कप चीनी लिया है हमें इसमें सूजी के डेड़ गुना पानी एड़ करना है हमने हाफ कप सूजी लिया था इसलिए हम डेड़ कप पानी लेंगे पानी एड़ करेंगे यह देखें यहां मैंने डेड़ कप पानी एड़ कर दिया है इसमें हम इसे मिला लेंगे आप भी पानी को मिलाते हुए इसमें चीनी मेल्ट कर ले हमें इसे इतना ही पकाना है चीनी मेल्ट हो रहा है हम इसमें कुटी हुई लेची एड़ करेंगे पानी में लेची एड़ करने से सूजी का हलुआ में बहुत ही अच्छा लेची का फ्लेवर आता है चीनी हमारा मेल्ट हो गया है हम इसे गैस से उतार लेंगे और चलिए हम बना लेते हैं अब हलुआ पैन को हम गरम कर लेंगे और इसमें घी एड़ करेंगे गी हमारा मेल्ट हो गया है गैस का फ्लेम मेडियम कर दे और गी हमारा गरम हो गया है हम इसमें हमारे ड्राइफ फ्रूट एड़ करेंगे इसमें ड्राइफ फ्रूट एड़ करके इसे फ्राई कर लेंगे ड्राइ फ्रूट हाफ फ्राइ हो गया है हम इसमें किसमिस भी आड़ करके फ्राइ कर लेंगे यह दिखें ड्राइ फ्रूट फ्राइ हो गया हम इसे निकाल लेंगे हम इसी घी में सूजी आड़ करेंगे और सूजी को हम घी में भी एक से दो मिनट के लिए भून लेंगे घी में सूजी को भूनने से हल्वा हमारा पर्फेक्ट दानेदार बनकर तयार होगा हम इसे एक से दो मिनट के लिए भून लेंगे सूजी को हम लाइट ब्राउन होने तक भूनेंगे आप भी इसी तरह अपने घर में हल्वा बनाएं आपके भी हल्वा बिल्कुल पर्फेक्ट और दानेदार बनके तयार होंगे यह देखिए भूनते भूनते सूजी का कलर लाइट ब्राउन हो गया है हमें इसे इतना ही भूनना है हम इसमें इस टाइम पर हम इसमें चास्नी आट करेंगे आप भी थोड़ा थोड़ा करके चास्नी आट करें हाग चास्नी आट करके इसे अच्छे से मिला ले हम इसमें इस टैम पर सारी चास्नी आट करेंगे हलूए को पकने दे आप भी इसी तरह मिलाते हुए मेडियम फ्लेम पर हलूए को पकने दे जिससे हलूए हमारा बिल्कुल पर्फेक्ट तरीके से दाने दार बनके तयार होगा यह देखिए हलूए हमारा बिल्कुल दाने दार दिख रहा है यह देखिए हलूए हमारा बन गया है हमें इसे इतना ही लिकुर्डी रखना है यह जैसे जैसे ठंडा होगा तो और ठिक होते जाएगा इस स्टेज पे गैस का फ्लेम आफ कर देंगे और हम फ्राइ की हुए ड्राइ फ्रूट अड़ करेंगे ड्राइ फ्रूट को भी अच्छे से मिला लेंगे यह देखिए हलूए हमारा बन गया है हम इसे सरु कर लेंगे यह देखिए दोस्ता हमारा पर्फेक्ट दानेदार हलूआ बनकर तयार हो गया है मैं आपको पास से दिखाती हूँ इसका एक एक दाना बिलकुल पर्फेक्ट तरीके से दिख रहा है आप भी अपने घर में इसी तरह हलूआ बनाए सभी को बहुत पसंद आएगा और आपको मेरी रेसिपी अच्छी और हेल्फूल लगी तो मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सस्क्राइब करें थैंक्स फोर वाचिंग